यह नॉर्मल सा पाच रूपय वाला शापनर तो हम सभी बच्छपन से यूज करते हैं बट क्या आपने कभी छेसो रूपय वाला शापनर यूज किया है? नई! मैंने भी नहीं किया था और इसमें ऐसा क्या है? यही जानने के लिए मैंने रिसेंटली इसे एमेजन से ओर किया लिटरली मैंने लाइफ में कभी नहीं सोचा था कि मैं किसी शापनर पर छेसो रूपय स्पेंट करूँगा बिकाज इस वाले शापनर में ऐसा तो कोई इशू नहीं है बट जितने भी सॉफ्ट ग्रेड के पेंसिल्स होते वो इससे मुस्ली तूट ही जाते हैं लाइक 8B, 10B and specially चारकूल पेंसिल्स and that's why मुझे तो इसका एक पर्मनन्न सोलूशन चाहिए था बिकाज मैं बहुत ज़्यादा परिशान हो गया था पेंसिल्स के तूटने को लेकर and अगर वो पर्मनन्न सोलूशन यह है दिन मेरे लाइफ की आदी प्रॉब्लम तो समझे सॉल्व हो गई and चेक करने के लिए मैंने सबसे पहले 10B लिया है and यह तो बिलकुल easily sharp हो गई बिना तूटे that means graphite pencil तो हम easily sharp कर सकते है but अब बारी है इस नाजुक से pencil की जो सबसे ज़्यादा तूटती है but यह pencil भी बिलकुल easily sharp हो गई बिना तूटे so अगर आप भी मेरी तरह परिशान हो pencil के तूटने को लेकर then you should definitely buy this but still अगर आप अभी इस पर इतना spend नहीं करना चाते दिन मेरे पास एक गरीब हो वाली scheme भी है I mean जो normal 5 रुपय वालश आपना रहे उसे बस time to time बदलते रहो